कैंट थाना चेतर में बीते दिनों हुई शराब सेल्समैन के साथ लूट के मामले में क्राइम रांच और कैंट थाना की पुलिस ने मामले का खुलासा करते हुए एक अभी युक्त को गिरफतार किया है जिसके कब्से से पुलिस ने डेढ़ लाग रुपे बरामत किये हैं पकड़े गया भी युक्त का नाम रिंक हुए जो फत्य पुर्जिले का निवासी है आपको बता दे कि बीची 26 तारिक को जिन्दहाडे लुटेरों ने लूट की घटना को अंजाम दिया था जिनको सेसी टीवी फोटेज में पहचानते हुए पुलिस ने कारवाही कर एक अभी युक्त को गिरफतार किया है जबकि अन्दो की तलाश अभी जारी है यह 26 तारिक को हमारे यह चावनी धाना चेतर में एक मल्टी लेविल पार्किंग है उसके सामने ही शराब यह विसाही है वो अपना पैसा इखटा करके निकल रहे थे मोटर साइकल से उनके सामने तीन लोगों ने मोटर साइकल को रोखा और पिट्टू बैक उनका जो था वो चीन लिया था जिसमें कुछ उनके कागजात थे और लगबग सवा तीन लाग रुपे रखे थे इस घटना के बाद जो है वो मुकदमा थाना चेतर में लिखा गया था और तत्काल पुलिस ने कारवाई शुरू की थी इसमें जो मल्टि लेवल पार्किंग और उसके आसपास जो सी सी टीवी कैमरास थे उनकी गहनता से चानवीन की गई थी इसमें थाना चाबनी पुलिस और हमारा सबलाइंस टीम और उक्राइम ब्रांच है उन लोगों ने बड़ी महनत के साथ में उन मुल्जिमों को उनकी पैचान कराई गई थी और उनको जब देखा तो उसमें दो मुल्जिमों की पैचान हुई थी जिसमें एक रिंकू गुर्फ राजेश्वर है जो थाना और दूसरा मुल्जिम जो है वो सुनील कुमार लोदी ये भी जनपत फतेपूर कर रहने वाला है इनकी पैचान की गई थी और आज इनमें से एक रिंकू को थाना पुलिस दोरा के रिफटार किया गया है और इसके कबजे से जो रूट के लगबग एक लाग पचास हजार क करीब जो काम है वो बरामत की गई है ये रिंकू के बारे में पता चला है कि ये इसके उपर 10-11 मुकदमे है और फटैपुर से ये हिस्ट शीर्टर है इसके उपर तमाम और भी मुकदमे हो सकते हैं इसकी चानबीन की जा रही है और जो अन्य जो अभ्यूक्त है उसकी अन्य जूर ऑारा धसके बहली को और देखब घसके दमार практи मुकदमे है और reduction मुकदमे ह अन्य जो रही हारा जो शूपर ज W झाने तूके जए है ऑन वाग्यूकरव का उन्य जो